हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल हाट है इलेक्ट्रोनिक्स में दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि अब तेवहारों का मौसम सुरू होने वाला है तो आप सभी के लिए अपने मंड़प के लिए हो गया थोरन के लिए हो गया बिल्डिंग के लिए हो गया किसमें अजितने भी तरह के हमारे पास अपको फीचर्स बताएंगे कि यह चीज में यूज कर सकते हो और उस कंट्रोलर का प्राइज किया है यह भी हम आपको बताएंगे तो उसके लिए आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा इसमें हम आपको थोरन का बताएंगे सबसे पहले हम सुरू करते हैं जो सबसे ज्यादा कंट्रोलर चलता है वह होता है तीन तार में पैरल कंट्रोलर ठीक है यह हमारा पैरलल मैनुवल कंट्रोलर है जो कि आपकी 10,000 पिक्सल चलाता है अब यह 10,000 पिक्सल कैसे चलाएगा तो आप एक लाइन में चाहे 100 LED लगाओ चाहे 50 LED लगाओ चाहे 500 LED लगाओ यह तीनों का बटन इधर दिया हुआ है और बीच वाला बटन इसका कलर सेलेक्शन का है और यह वॉल्यूम का बटन है ठीक है और यह कंट्रोलर जो है यह मेटल बॉड़ी में आता है और इधर साइड इसका आपको डेटा दिख रहा है तीन चार डेटा है इसके अंदर तो आप इसको यूज़ करके 10,000 पिक्सल बिल्डिंग पे लगा सकते हो ठीक है यह बटन दवाने स है आप सिंगल कलर मल्ली कलर सारा कलर ऐसनलेट कर सकते हो यह complicado जो है यह ऊरिजिनल के नाम से Copy inicial observing suspend कैम प्राइस Кासम है ठीक है दो सब्सक्राइस बताता हूं तो वह भी आज का है आगे चलका फह घड़ता बढ़ता रहेंगा तो जय ही आप वीडियो देखो तो आप जैसे म तो आपकी दुकान वगएरा है तो आपको काफी discounted price मिल जाएगा तो आप हमसे contact करके इसको quantity में purchase कर सकते हो ठीक है दोस्तों तो मैंने पहला controller बताया जो कि यह parallel थोड़ा कम चलती है और यह जो है इसमें भी आप इधर से 150-500 कर सकते हो यह color selection का है और यह speed का है ठीक है इधर data निकलता है यह जो controller है यह दोनों controller तीन तार पे पट्टे लगाने का है ठीक है parallel controller अब उसके बाद अगर आपको इस तरह के फीचर का नहीं चाहिए मैं इसका प्राइस बताओं तो इसका प्राइस आपको मिल जाएगा 300-300 के बीच में vary होता रहता है ठीक है quantity rate कम हो जाएंगे मैं आपको फीचर और एक अनुमानित प्राइस बताने की कोशिस कर रहा हूं ठीक है अब उसके बाद मैं बताओं तो आपको यह controller जो है यह हमारा controller है इसका वीडियो हमने बनाया था एक साल देड़ साल पहले यह हमारा वाइफ हाई मैनुवल controller है ठीक है जैसे यह controller जो है कि यह मैनुवल गंट्रोलर है इसमें आपको बटन प्रेस करना पड़ता है मैनुवली जाके उसी तरह यह controller है यह वाइफ हाई है मतलब इसका मोवाइल में एप खुलता है उससे आप इसका 150-500 कर सकते हो color वगयला उसमें बटन दिया हुआ है त इसमें चला सकते हो ठीक है दोस्तों अब उसके बाद जो हमने अभी अब उसके बाद मैं यह controller दिखा रहा हूं सामने दिख रहा है तो यह controller जो है यह ही नहीं है ठीक है जो कि keypad वाला फोन है तो वह controller कैसे चलाएं तो उसके लिए हमने किंग सिरीज का controller बनाया है इसका फीचर यह है कि इसमें सारा चीज आप मैनुवली कर सकते हो जैसे वह मैनुवल पैरलल कंट्रोलर है तो अभी तक मार्केट में मैनुवल सिरीज कंट्रोलर नहीं था तो इसलिए हमने यह controller बनाया जो कि मैनुवल सिरीज हो चाहे बीज की हो चाहे आप बिल्डिंग में लगा रहे हो चाहे आप सिखर पर लगा रहे हो महलब कहीं पर भी इसको यूज कर सकते हो इसका मेन फीचर यह है कि यह connection दोनों पर चलता है ठीक है इधर आप देखो तो इसमें बटन दिया हुआ है मोड का एस और जेड करने है अब इस वॉलियूम को घुमाने से आप उसकी स्पीड स्लो कर सकते हो और फास्ट कर सकते हो ठीक है यह जो है पिक्सल किंग कंट्रोलर है अब यह कंट्रोलर अलग-अलग साइज में मिलता है ठीक है इस कंट्रोलर के अगर मैं साइज की बात करूं तो आपको 10-120 का मिल ज सकते हो ठीक है तो यह जो कंट्रोलर है यह सारे जो कंट्रोलर मैंने बताए जो भी साइज के उनके प्राइस 500 रुप है ठीक है अब उसके बाद मैंने आपको किंग के बाद मैजिक का नाम बताया था तो मैजिक कंट्रोलर यह रहा ठीक है अब इसका फीचर यह है कि यह मल् तो इसका feature सबसे बड़ा यह है कि आप इस controller को S में भी चला सकते हो, Z में भी चला सकते हो, और इस controller की speed जो है वो भी घटा बढ़ा सकते हो, माली ज़िए कोई आपकी setting जैसे नाम जो जिसमें design बस चलता है, तो उसमें आप controller चाहे left में लगाओ, चाहे right में लगाओ, कोई दिक Wi-Fi से change कर सकते हो, ठीक है, तो यह जो controller है, यह magic series का controller है, यह Wi-Fi में मिलता है, और इसके भी कई सारे size हैं, जैसे 10 by 120 हो गया, आपका 12 by हो गया, 16 by हो गया, 8 by का हो गया, आप जैसे gate पे कुछ लोग लगाते हैं, तीनों, मतलब चारों पल्ले का जोड़ के एक साथ connection कर देते ह है, तो उसके लिए भी आप इसको 8 by 10 by में यूज़ कर सकते हो, तो मतलब इसको आप gate में भी यूज़ कर सकते हो, parallel वाले gate पे ठीक है, और आप इसको थोरन के लिए यूज़ कर सकते हो, building में यूज़ कर सकते हो, इसका मैं price की बात करूँ, तो इसका अभी का price 700 रुपए है 750 रुपए, ठीक है, ये भी अलग-अलग size में controller available है, अब उसके बाद मैं बात करूँ, तो ये controller है, अब जैसे वो controller मैं ने बताए, तो वो एक controller एक ही size में चलता है, चाहे उस size का S चलाओ, चाहे उस size का Z चलाओ, ठीक है, अगर आपको मालीजे कई सारी size में चलाना है, जैस तो उसके लिए हमने ये controller बनाया है, अब इस controller में क्या है, ये multi-size का controller है, जो कि small size जो भी होती है, जैसे आपका 8x120 हो गया, 10x120 हो गया, और 12x120 हो गया, 16x120 हो गया, और 20x120, 20x80 तक हो गया मालीजे, तो इतनी size में ये controller चलता है, और इसमें multi-language का feature है, speed घटाने बढ़ाने का feature है, S type और Z type करने का feature है, ठीक है, और इस controller का price अभी 850 है, ठीक है दोस्तों, तो इसको multi-size बोलते हैं, और multi-size में small, आपको अगर ये controller purchase करना है, तो आप 11 in 1, मतलब ये 11 size चलाता है, एक ही controller, अब उसके बाद ये controller जो है हमारा, ये 11 in 1 big size में है, ठीक है, मतलब जैसे आप 50 by 40 हो गया, 50 by 20 हो गया, 25 by 80 हो गया, और parallel connection हो गया, तो उसमें ये use में आता है, अब इन दोनों का मैं price बताओं, तो इसका price जो है, इसका price 750 रुपे है, इसकी खासियती है कि इसमें आप नाम जो है, वो हिंदी language से नहीं डाल सकते, English language का controller है, ठीक है, और ये जो controller है, ये multi-lang language का है, जब भी आपको controller purchase करना हो, तो आप ऐसा photo खीच के मेरे पास भेजोगे, तो मैं आपको बता दूँगा, इसका price गया है, ठीक है, तो ये दोनों controller मैंने बता दिया, आपको multi-size के, ठीक, जिसमें एक से ज़्यादा size चलती है, एक ही controller में, तो दोस्तों, अब मैं जो controller दिखा रहा हूँ, ये कम price में, ये दोनों controller जो थे, ये महगे price के थे, अब ये controller तीन तार में, और अगर किसी को सस्ता चाहिए, लेकिन quality में compromise नहीं है, इसमें feature थोड़े कम है, इसलिए price थोड़ा कम है, लेकिन quality एक number है, ये controller जो है, ये controller तीन तार में, मतलब तीन तार में तो वहाँ से जाके उस controller का full feature, सारी चीज़े देख सकते हो, ये basic introduction का मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो ये जो controller है, ये 250 रुपए का controller है, जो की HD parallel controller से है, ठीक है, अब इसके बाद इसका थोड़ा सा advanced version है, ये वाला, अब इसमें भी आप 10,000 pixel चला सकते हो, 100 LED, 50 LED, 100 LED करके, और इधर side 70-80 पट्टे चला सकते हो, साथी साथ इसमें जो है, speed control का भी feature, इस पे देखोगे, तो आप कोई एक regulator मिल जाएगा, volume, जिससे आप इसकी चलते समय में speed धीरे और तेज कर सकते हो, ठीक है दोस्तों, तो ये जो controller है, ये भी parallel controller है, जो की 10,000 pixel चला सकता है, तो दोस है, ये HD design में volume के साथ आता है, मतलब ये जो controller है, ये आपका जैसे ये अगर दस बाई, 120 का controller है, तो ये आपकी 1200 LED चलाएगा, मतलब 120 feet तक, 4 feet by 120 feet का अगर आपका थोरन है, तो उसमें आप इसको लगा सकते हो, और इसकी designs के साथ, इसका जो है, speed घटा बढ़ा सकते हो, ये ज controller में दिखा रहा हूं, तो इसका भी वीडियो आपको मिल जाएगा, उसमें इसकी सारी designs जली हुई है, काफी बढ़िया designs जली हुई है, और इस controller का मैं price की बात करूं, तो ये controller साढ़े 300 से 400 के बीच में आता है, ठीक है, अब ये controller जो है, आपको हर size में मिल जाएगा, जितन मतलब आपको HD में volume के साथ कोई भी size का controller चाहिए, तो आप हमसे मागोगे, तो आपको इस तरह का controller मिलेगा, ठीक है, और उसका price आपको 300 से 400 रुपे में पड़ेगा, और आप उसमें चलते समय आप उसकी speed बगएरा घटा बढ़ा सकते हो, ठीक है, अब उसके बाद मैं अग रगए controller है, HD variant में आते हैं, इनके अंदर volume आपको नहीं मिलता है, ठीक है, इसका जो price range रहता है, वो 200 से 200 के बीच में रहता है, ये HD controller के नाम से मिलते हैं, अब ये controller आपको सारे size में मिल जाएंगे, आपको 10 by 120 में मिल जाएगा, 12 by 16 by 50 बाई में, मतलब जितनी भी size आप बो रोगे तो बहुत सस्ते मिल जाएंगे, ठीक है, और नॉर्मली ये controller का जो price रहता है, वो price आपको 1500 रुपे तक मिलता है, 100 रुपे से 1500 के बीच में ये controller वेरी करते हैं, और ये controller भी आपको कई सारे size में मिल जाएंगे, आप चाहो तो इसको building में लगाओ, आपको मतलब 2000 पि अब दोस्तों, अगर हम Wi-Fi में आते हैं, तो सबसे सस्ती range से अगर मैं सुरू करूँ, जो controller सबसे ज़्यादा चलते हैं मार्केट में, तो वो आते हैं कि जो English language में रहते हैं, मतलब जैसे ये controller है, इस controller में आप देखोगे, तो लिखा हुआ है 15 x 60 SZ connection का, ठीक है, तो ये जो controllers हैं, ये सारे जो controller हैं, ये English language के controller है, Wi-Fi में, Wi-Fi में आप किसी का भी नाम डाल सकते हो, और चाहे आप नाम डालो, चाहे मुवाइल नंबर डालो, और उसमें जो है, आप building पे, थोरन पे, मतलब कई जगह पे इसको चला सकते हो, नाम के साथ, मतलब इसको ऐसा display controller भी यूज कर सकते हो, थोरन controller भी उसकर सकते हो, और इसका जो price range है, वो 400 से 500 के बीच में, इसका price पड़ता है, Wi-Fi में अगर आप जाओगे, तो सबसे सस्ता controller Wi-Fi में, यह controller आपको मिलेगा, जो कि थोरन और display के रही use में आएगा, अब यह भी controller अलग-अलग size हो में available है, S type में, Z type में, 10 by में, 12, 16, 15, 50, 40, 50, 80, सारे size में, यह controller आपको मिल जाएंगे, Wi-Fi English language में, ठीक है, और इसी के अगर आप चाहते हो, कि Wi-Fi multi language में आए, तो सस्ते में Wi-Fi multi language, जैसे मैंने आपको magic series बताया था, तो वो आए, तो आप अब देख सकते हो, अंतर यह जो है, यह English language है हर size का, और वो magic series बाला multi language है हर size का, ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों, यह जो सारे controller थे, इन सारे controller में एक खासियत थी, खासियत यह थे, कि यह सारे controller बिना Wi-Fi के हैं, अब हम आपको एक नए तरह के controller दिखाते हैं, जो कि price में थोड़ा सा महगे हैं, और उनके features भी काफी अच्छे हैं, मैं आपको एक एक करके वो controllers बताता हूं, ठीक है, तो सबसे पहला जो controller है, यह सबसे पहले देखिए, तो यह metal box के अंदर controller है, ठीक, और इसके अंदर आपको एक memory card मिलता है, जो कि memory card काम में आता है, अलग-अलग size के controllers के program, मतलब अलग-अलग size के थोरंस के program, इस memory card के अंदर ड जैसे आपका T1000 आता है, कि जो भी size का program बना के डालो, तो T1000 में चल जाता है, तो उसी तरह का यह controller है, इस controller के अंदर आपको memory card मिलता है, इस memory card के अंदर LED build software से, जो भी program बना के डालो गया, वो program आपका चल जाएगा 2000 पिक्सल तक, अब इस controller का नाम जो है, वो SZ2000 है, जैसा क और इधर साइड जो point है, यह plus और minus देने का point है, ठीक, और इसके अंदर आपको एक memory card मिलता है, 8GB का, जब आप starting में program खरीते हो, controller खरीते हो, तो program को आपका पैसा नहीं लगता है, इस controller के साथ आपको program मिलता है, ठीक है, और बाद में भी आपको एक program change कराना है, तो LED build free software है, उसके अंदर आप program download कर सकते हो, और चला सकते हो, ठीक है दोस्तों, तो इस controller का price जो है, अभी के rate में इसका price 1100-1200 के बीच में है, यह भी Wi-Fi multi language है, अब इसके अंदर आप कितना भी बड़ा नाम, किसी भी विवासा में कुछ भी नाम डाल सकते हो, ठीक है दोस्तों, इसका म पांच बनाए हुए है, तो मैं उसका link आपको लगा दूँगा, अब उसके बाद दोस्तों बात आती है, कि यह जो controller है, यह तो हमारा single port का है, अब यही feature में आपको multi port, मतलब जो है, single port से ज्यादा, एक port से ज्यादा, तो यह जो controller है, यह हमारा 8 port का controller है, same वही सारा feature है, इस इस पे जो pixel capacity है, तो वो 8000 pixel है, मतलब एक point से आप 1000 pixel चला सकते हो, इधर देखो तो 8 point इसके अंदर बने हुए है, तो आप 8000 pixel चला सकते हो, चाहे तो आप S connection में चलाओ, चाहे तो Z connection में चलाओ, जिस भी connection का program इस memory card के अंदर डाल दोगे, वही program आपका चलने लगेगा, यह हाँ देखो memory card लगाने का point बना हुआ है, ठीक है, और यह भी controller आपका Wi-Fi multi language है, मतलब किसी भी भासा में किसी का भी नाम डाल सकते हो, ठीक, अब यह जो controller है, यह हमारा display के लिए उसमें आता है, चाहे तो आप 10 by का थोरन बनाओ, चाहे तो आपकी बड़ी थोरन हो, 100 LED के थो हो, मतलब 8000 pixel तक किसी भी तरह से इस controller को use कर सकते हो, ठीक, अब इसी तरह से एक और controller है मेरे पास, मैं आपको दिखाता हूँ, यह जो controller है, हमारा, यह gate का controller है, ठीक है, अब मैं इसको gate का controller क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि यह controller आप देखोगे, तो लगभभभभभभभभभ देखने में एक ही जैसे है, इसका मैंने price आपको नहीं बताया, इस controller का price जो है, वो है 1800 रुपए, 1800 रुपए इस controller का price है, ठीक है, अब यह gate का controller है, इस controller का नाम WG8000 है, ठीक है, अब जैसा कि नाम से पता चल रहा है, कि यह Wi-Fi gate का है, अब gate मतलब क्या होता है, कि जैसे माली जैसे घोड़ा दवड़ाना है, तो पूरे gate पे आपका घोड़ा दवड़ जाएगा, ठीक, तो मतलब यह अलग-अलग port से data दो, और पूरा 3D में चलाओ, और उसके बाद यह Wi-Fi से इसमें नाम भी डाल सकते हो, ठीक, जैसे माली जैसे आपको नाम डालना है, gateway आपना नाम डालना है, किसी का भी नाम डालना है, तो Wi-Fi से आप center में इसके नाम चला सकते हो, अब उसके बाद इसको आप पुछोगे कि और कहां-कहां यूज़ कर सकते हो, तो आप इसको gate में यूज़ कर सकते हो, सबसे पहली बात, आपका 5 पार्ट का gate हो, 6 पार्ट का gate हो, 7 पार्ट कुछ वीडियो बगारा चलाना हो, तो आप इस controller के अंदर वीडियो का भी program बनवा सकते हो, आप इसको dance floor में भी यूज़ कर सकते हो, अभी मैंने कुछ दिन पहले इसका वीडियो बनाया था, जिसमें अलग-अलग data दे के पूरा dance floor आपके 9 पल्ले चला के दिखाये थे, औ में उसमें नाम भी चला के दिखाया था, ठीक है, तो यह multipurpose का controller है, और price भी इसका केवल और केवल 1800 रुपए है, तो यह controller आप हमसे मगवा के और चला सकते हो, ठीक, तो मैंने अब आपको multiport में दो controller दिखाये, एक single port का दिखाया, और एक art port का दिखाया, अब उसके बाद, अब मालीजे, आपको और port बढ़ाने है, ठीक है, तो उसके लिए यह controller जो है हमारा, उसके लिए यह हमारा controller आता है, ठीक है, इस controller का नाम अगर देखोगे, तो इस controller का नाम है W6000 AC controller, अब इस controller की मैं features की अगर बात करने लगूं, तो इसके अंदर काफी जादा features है, ठीक है, मैं एक एक करके कुछ features आपको बताने की कोसिस करता हूँ, तो सबसे पहला feature यही है, कि इसके अंदर आपको 40 port मिल जाते हैं, ठीक है, 20 port इधर मिल जाता है, और 20 port आपको इधर मिल जाता है, तो आप इस controller जो है, यह 40 port का Wi-Fi multi-language controller है, अब इस controller की सबसे बड़ी खासियत यह है, कि इसको आप S connection में भी चला सकते हो, Z connection में भी चला सकते हो, पैरलल connection में भी चला सकते हो, और इसकी total pixel capacity की मैं बात करो, तो इसकी capacity जो है, वो 6000 pixel है, और इसके अंदर आप देखोगे, तो यहाँ पे memory card भी मिलता है, बहुत सारे market में 40 port Wi-Fi controller आते हैं, तो उसमें आप अग RGB का memory card मिलता है, अब इसके अंदर जिस भी connection का आप program डाल दोगे, LED build software से, वही इस controller के अंदर चलने लगेगा, ठीक है, अगर आप 40 के 40 port यूज़ करोगे, तो एक port में 1500 LED यूज़ कर सकते हो, ठीक, तो 1500 into 40 करोगे, तो 6000 pixel होता है, अब मालीज, अगर आप S connection यूज़ करना च यूज़ करते हैं, road ceiling में यूज़ करते हैं, और गुंबद वेगरा में भी यूज़ कर सकते हैं, इसके अंदर आप, के अंदर जो भी आप animation डालोगे, तो वो काफी अच्छे इसके अंदर animation आते हैं, मैंने इसका पहले भी video बना रखा है, तो वो आप जाके देख सकते हो, और ये controller में अलग से आपको power supply देने का जरुवत नहीं पड़ता, ठीक है, ये controller का self का power supply है, तो ये जो है AC controller है, अब इसके बाद इसी का पुराना version है, जो की memory card, इसी का ये दूसरा version है, जो की box के साथ नहीं आता, बिना box गयाता है, उसका मैंने price आपको नहीं बताया, उसक इसको भी आप S-type, Z-type, parallel में भी use कर सकते हो, इसके अंदर भी आपको memory card मिल जाता है, और इस controller का जो price है, वो price आपको पड़ेगा 2000 रुपे, इस controller को आप जल्दी से जल्दी हमसे मगवा सकते हो, अब उसके बाद मैं 40 port का और बात करूं, तो ये आपको 40 port controller मिल जाता है, जि आपको 8 GB के दो memory card मिलेंगे, इस पे आप 50 by 40, 100 by 40, 25 by 40, मतलब किसी भी तरह है कि आप parallel में इस controller को use कर सकते हो, ये controller जो ही पहले सही synchronized रहते हैं, ठीक है, तो ये controller आप हमसे मगवा सकते हो, अब किसी को चाहिए, मेरे को इस से भी सस्ता चाहिए, तो उसके लिए भी हमारे प 40-45 मिनेट की काफी बढ़िया डियाइंस मिलेंगी, मैं लगभग इसका एक डेड़ महीने पहले मैंने इसका एक वीडियो डाला था, मैं आपको वीडियो का लिंक डाल दूँगा, काफी बढ़िया डियाइंस है, ठीक है, अगर आपको ऐसी condition पे चाहिए, कि बस आप controller लग रखते हो, ठीक, ये controller का मैं price का बात करूं, तो इस controller का price 900 रुपए है, ठीक है दोस्तों, अब मैं ये तो 40 sport के होगे, अब मैं थोड़ा आपको 20 sport के वारे में भी बता देता हूं, तो दोस्तों, आगर हम 20 sport में आते हैं, तो 20 sport में सबसे बढ़िया controller अगर कोई है, तो ये controller ह खासियत ये है कि ये genix का controller है, ठीक है, जब भी आप market में controller purchase करने जाओ, तो इस तरह के controller आपको बहुत सारे देखने मिलते हैं, और काफी सस्ते सस्ते देखने मिलते हैं, तो आप उसको इस controller से confuse मत होना, ये जो controller है, ये genix का controller है, साथी साथ इसमें synchronization का भी feature है, synchronization मतलब ऐस होता है, कि आप एक controller से दूसरा controller, तीसरा controller, चौथा controller, मतलब कई सारे controller connect कर सकते हो, और उसके अंदर पूरा 3D में प्रोग्राम चला सकते हो, ठीक है, और उसके बाद इसमें जो है, memory card का भी feature मिल जाता है, इसके अंदर देखोगे, तो आपको memory card भी मिलता है, 8GB जिसके अपने से भी program बना के इसके अंदर डाल सकते हो, इस पे अगर आप देखोगे, तो इस पे Genics plus Synchronization दोनों चिल लिखा हुआ है, ठीक है, तो ये controller आप हमसे मगवा सकते हो, अब दोस्तों, बीस port में अगर आपको सस्ता controller चाहिए, तो आपको ये controller मिल जाता है, ये controller जो है, य इधर साइड आपको बटन मिल जाता है, जो कि आप 50 by 20 program रहेगा, तो उसको नीचे कर दीजे, तो ये 100 by 20 हो जाएगा, बीना program चेंज किये, ठीक है, तो ये controller आप हमसे मगवा सकते हो, ये controller जो है, वो LED edit variant में है, इस controller का price 800 रुपे है, मैंने आपको Genics वाला controller का price नहीं बताय इस controller का price 1450 रुपे है, ये controller आप हमसे मगवा सकते हो, अब उसके बाद ये जो दोनों controller मैंने आपको बताए, इसके अंदर Wi-Fi का feature नहीं है, ठीक है, तो अगर आपको चाहिए कि आपको चलते set पे किसी का नाम डालना है किसी भी भासा में, तो उसके लिए controller हमने बनाया है, ये 20 port का Wi-Fi controller है, ठीक है, इसमें क्या है कि आप 50 by 20, 100 by 20, दोनों चीच चला सकते हो, Wi-Fi से इसमें किसी का भी नाम डाल सकते हो, speed घटा बढ़ा सकते हो, बहुत सारे feature इसके अंदर है, और इस controller का जो price है, वो price 900 रुपे है, ये 20 port Wi-Fi controller है, ठीक है दोस्तों, अब उसके बाद अगर हम और सस्ते में जाएं, तो आपको ये 20 port controller मिलेगा, इस controller का feature ये है, कि ये 328 IC में आता है, ठीक है, 328 IC में आता है, मतलब कि इसके अंदर space जादा है, space जादा है, यानि इसके अंदर program जो है, वो काफी जादा program है, ठीक है, designs की बात करने लगूं, तो कब से कम इसमें 40 minute की design है, जो कि आप 50 by 20 और 100 by 20, दोनों में चला सकते हो, काफी बढ़िया design के साथ controller है, और इस controller का price जो है, वो साधे 400 रूपे है, ठीक है, अब आपको अगर इससे भी सस्ता controller चाहिए, तो मैं ये नई design का 20 port का controller लेके आए हूँ, जिसकी price सुनके आप चौक जाओगे, इसक controller का price है, अगर आपको ये controller quantity में purchase करना है, तो आप हमसे content कर सकते हो, इसका retail price मैंने आपको 200 रूपे बताया है, तो आप हमसे ये controller मगवा सकते हो, star वाली नई design इसके अंदर डली हुए, ठीक है, पुरा start empty वाने वाली design इस controller के अदर available है, अब ये दोस्तों जो controller है, ये और न 24 port का controller है, एक से लेके पूरा 24 port इसके अंदर port दिया हुआ है, जिसमें आप pixel लगा सकते हो, और पीछे देखोगे, तो इसमें आपको wifi भी मिल जाता है, और memory card भी मिल जाता है, ठीक है, तो इस controller के अंदर आप 24 by 50, मतलब 50 LED के 24 line लगा सकते हो, और 100 LED की 24 line लगा सकते हो, ठीक controller है, वो मिलता है, इसका मैंने प्रोग्राम अभी एक महीने पहले दिखाया था, इसकी डिजाइंस, तो ये controller आप हमसे मगवा सकते हो, अब दोस्तों उसके बाद ये controller साब देख सकते हो, ये आपको बहुत सारे controller लग रहे होंगे, लेकिन ये एक ही set के controller है, मतलब अगर जो designs आती है, वो left, right और up, down दोनों आती है, मतलब सारी तरह की designs आएगी, और एक पट्टे से दूसरे पट्टे के बीच में connection नहीं रहेगा, ठीक है, ये controller आप हमसे मगवा सकते हो, इसके अगर खुले में price लोगे तो 200 रूपे, इसका controller का price मिल जाएगा, ये controller आप, पूरा 50 by 20 का set, 50 by 40 का set, 100 by 40 का set, आप हमसे मगवा सकते हो, ये दोस्तों जो मैंने controllers अभी आपको बताए, ये सारे controllers आपके थोरन पे, building पे, road ceiling पे, और गुम्बत के लिए थे, ठीक है, अब मैं थोड़ा आपके और controller दिखाता हूँ, जहां जहां pixel LED यूज होती है, तो सबसे पहला चेहरा जो आता है, वो dance floor आता है, ठीक है, dance floor के लिए बहुत दिनों से लोगों का requirement था कि आप dance floor के controls बनाएं, तो हमने controllers बनाए हैं, तो सबसे पहले दिखाऊं तो जैसे यह बारा बाई-बारा का एक नौपले तो नौपले में यह अलग-अलग कंट्रोलर लगाई और दोस्तों इसमें आप बटन दिख रहा होगा बटन का काम यह है कि इस पे जो है आप स्टार डिजाइन चला सकते हो जैसे बहुत सारे लोग तो आपको काफी HD quality की डिजाइन चलेगी जिसका मैंने वीडियो अभी इसका सेप्रेट वीडियो भी डाला था मैं आपको डिस्क्रिप्सन में इसका लिंक दे दूंगा ठीक है तो यह अलग-अलग पल्ले पर अलग-अलग कंट्रोलर लगाने वाला है ठीक अगर माली आप आपको चाहिए कि आपको एक ही इस चाहिए जो कि सारे में कवर कर लें तो उसके लिए भी हम ने कंट्रोलर बनाया है इसका मैं प्राइज की बात करूं तो इसका प्राइज सा अगे 300 रूपर है 350 रूपर ठीक है अब यह जो है कई साज में मिल जाता है जैसे बाराबाई- आपको तीन डेटा मिल जाता है माल लिजी आपके जैसे 16 बाई 16 के नौ पळले हैं ठीक हो गया 15 15 हो गया तो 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 आप एक लाइन पे इसको दे दो जो पहला पल्ला है उसका धुसरे से हो जाएगा दूसरा का तीसरे से मतलब एक data में तीन चल जाएंगे और उसी तरह से दूसरे डाटा में तीन चल जाएंगे तो टोटल आपके नौड गोशा की बात कर खरो तो इधर देखके मोड में आपको star स्टार और एच्टी दो ऑप्सन मिलता है जिसमें बटन लगा हुआ ठीक है जब आप एच्टी की तरफ कर दोगे तो आपको एच्टी एनिमेशन चलने लगेंगे पूरा का पूरा एक जैसा दिखेगा ठीक है और उसके बाद जब आप ऐसा उपर साइड कर दो कि स्टार का त अब उसके बाद मैं आता हूँ कार डेकोरेशन पर ठीक है तो कार डेकोरेशन का जो साइज है वो ज्यादा तर फिक्स साइज होता है पचास एलीडी की बारा लाइन ठीक है तो उसके लिए हमने एक नया कंट्रोलर बनाया है यह कंट्रोलर आप देख सकते हो एच्टी कंट जो है आपको S connection में भी मिल जाएगा जेट connection में भी मिल जाएगा ठीक है इस कंट्रोलर का प्राइस जो है वो 500 रूपए है और इसका सबसे बड़ा फीचर है कि इसमें भी आपको एक वोल्यूम मिल जाता है अब वोल्यूम से क्या कर सकते हो आपकि चलते समय इसकी स्पीड चाहो तो slow कर लो चाहो तो fast कर लो ठीक है अब यह हमारा जो है यह card decoration में HD variant है इसका भी normal variant भी आता है उसका प्राइस आपका 200 रूपए है उसकी भी designs मैंने लगा रखी है तो वो आप देख सकते हो ठीक है यह controller जो है वो इस तरह का दिखता है यह controller जो है इसकी भी काफी बढ controller मिल जाते हैं एक HD variant में और एक normal variant में ठीक है तो यह दोनों controller भी आप हमसे मगवा सकते हो अब उसके बाद दोस्तों हम थोड़ा smart lighting feature पे आते हैं जहां पे pixel यूज होता है smartly मतलब जैसे home application में यूज करते हैं इस टेयर के लिए ठीक है माली जापकी सीडियां है सीडियों पर आपने light लगाई है तो उसके लिए हम एक नए तरह का controller बना के लाएं आप देखोगी यह तो आरजीबी वाई भाई इस टेयर controller है अब इस controller का फीचर यह है कि यह सबसे बड़ी बात मेटल कैबिनेट के अंदर आता है और यह एसी controller है इसको आप डाइट लाइट पे लगाओ यह controller चालू हो जाएगा अब इस controller में आपको दो sensor मिलते हैं अब एक sensor आपको उपर साइड लग जाता है एक नीचे साइड लग जाता है और इधर साइड आपको data निकालने का point रहत सकते हो इस controller का मैं price की बात करूं तो इसका 2150 रुपए controller का price है इस controller को आप हमसे मगवा सकते हो आपको यह controller और sensor इसके साथ मिलेगा ठीक है और इसमें आप maximum 32 स्टेर तक का मतलब सेटिंग कर सकते हो और इसके अंदर आप स्टेर की color चेंज कर सकते हो RGB कर सकते हो सिंगल कलर सक कर सकते हो स्पीड घटा बढ़ा सकते हो मतलब बहुत सारे इस controller के अंदर वह आप देख सकते हो ठीक है यह RGB स्टेर लाइट controller है दूसरा स्मार्ट लाइटिंग में यह feature आता है जो कि आप cracker के लिए use कर सकते हो ठीक है जो आपकी RGB strip होती है तो आपको इस set को अगर आप खरी use में आता है तो इसको आप मगवा सकते हो इसका प्राइज की मैं बात करूँ तो इसका प्राइज जो है आपका 600-700 रुपे के करीब आता है तो आप हमसे इस controller को मगवा सकते हो अब उसके बाद यह controller है यह T1000 controller है जैसा कि आप सभी लोग जानते हो यह 2000 पिक्सल चलाने के use मे आता है और इसका जो प्रोग्राम बनता है वह LED एडिट सौफ्ट्वेर से बनता है तो यह controller भी आप हमसे मगवा सकते हो इसका प्राइज काफे सस्ते रेट में आपको दे दूंगा जब आप controller प्रचेस करना तो आप हमको बताना तो काफी सस्ते प्राइज में इस controller को आपक होता रहता है और आपको प्रोग्राम के हिसाब से इसका प्राइज होता रहता है तो आप हमसे प्राइज सकते हो और इसको मगवा सकते हो ठीक है दोस्तों मैं अभी इसका प्राइज नहीं बता रहा हूं जब आप हमसे मगवा होगी तो इसका प्राइज उसी समय आपको पत तो इस तरह कि घंटोलर हमारे पास है मैं लगंग को की चाटा हूं दिखाता हूं तो उसमें तुम सब्सक्राइब जो controller है वो हमारा ये controller है उसमें जो सबसे सस्ता controller है वो हमारा ये controller है ये पांच port का controller है ठीक है और इसकी capacity बहुत ज्यादा है इसमें एक port में आप साथ से आठ लड़ी एक ही port में लगा सकते हो ठीक है तो इसके अंदर जो है वो single running का controller है जिसकी आप speed घटा बढ़ा सकते हो और यह माइनस रन सरकीट है मतलब जो pixel होती है सिंगल कलर वाली उसका प्लस डारेक्ट आप सप्लाई से दे दो और माइनस इस controller से जाएगा ठीक है तो यह माइनस रन का पड़ेगा इसमें भी दो वैरियंट आपको मिल जाते हैं अब दोनों जो है 14 चैनल के हैं एक की कैपसिटी है एक पोर्ट पे एक पिक्सल चलाने की ठीक है 14 पोर्ट पे 14 चलाओ और काफी बढ़ियां इसके इंदर डिजाइंस जली हुई है ठीक है वो डिजाइंस आपको नहां पर दिख भी जाएंगी जब आप इसको लगाओगे तो यह जो कंट्रोलर यह बारा वोल्ट से चलता है अब उसी में यह कंट्रोलर जो है यह एक पॉइंट पे साथ लीडी सपोर्ट करता है ठीक है यह भी 14 चैनल का चेजर है तो यह कंट्रोलर भी आप हमसे मगवा स चला सकते हो अब दोस्तों कुछ लोगों का रिक्वार्मेंट रहता है कि उनको लाइव कंट्रोलर चाहिए ठीक है मोबाइल से आप चेंज करो तो उधर चेंज हो फोटो चलाओ नाम चलाओ कुछ भी चलाने का लाइव कंट्रोलर का अगर बात करो तो यह हमारे पास एक च सफ्ट्वेर से चला सकते हो उसका भी मैंने वीडियो बना रखा है तो आप वो देख सकते हो ठीक है मोबाइल एप से भी इसमें लाइव चल जाता है तो दोस्तों अब मैं आपको थोड़ा सा जो लोग होल से रहे हैं जो लोग अपने से प्रोग्राम डालते हो उनके लिए लेकर अपना डालन के अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो इसके लिए आपको प्रोग्रामर और सफ्ट्वेर की जुरुत पड़ेगी जो भी हमारे द्वारा अवेलेबल करवा दी जाएगी ठीक है सबका अलग-अलग प्राइज है तो आप हमसे उसके लिए भी u posible आपको मैंने आपको Single pen Soul के बारे मी बताyan जो यो कि 12 मोट से चलती है है मैं उनके डीस्प्लेइ होते हैं पीटेन वाले display होते हैं उनके controllers भी थोडिए थोड़े बता देता हूं आपको नॉर्मली दो तरह से आपके display होते हैं जो की एक होता है और इक होता है तो उनके में डिखा हूँ सबसे पहला कंटोलर यह है हमारा w02 जो की दुप रोड़ा कंटोलर है त्छल के लिए या के लिए तो तो नाम डाल सकते हो किसी विभासा में दोस्तों इससे आप confused मत हो ना पिक्सल से ठीक है यह पीटेन डिस्प्ले जो आते हैं उसके controllers है तो मैं यहाथ में कुछ controllers है यह single color का है और यह multi color का single port का है WF1 और यह WF2 है ठीक है WF2 का प्राइस थोड़ा सा ज्यादा है 5500-600 के करीब आता है इसका प्राइस थोड़ा सा कम है WF1 का जो की 4500-500 के करीब आता है और यह जो है यह 3500 के करीब आता है जो हमारा single color के लिए है ठीक है W02 बोल रहे है उसके तो यह सारे जो controllers है यह हमारा video पूरा controllers के बारे में ठीक है यह हमारा जो video था यह पूरा controllers के बारे में था अब मैं अगला वीडियो बनाओंगा जिसमें जितनी भी तरह की supply ओती है वह supply के बारे मैं बताऊंगा जितने पितरह हमने सब्सक्राइब आप हमारी website को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और हमारी चैनल पर बने रही है ठीक है दोस्तों